हेलो फ्रेंज, आजे हो तमारी साथे स्ट्रीट फूड वडा पाउ गरे केवी रीटे बनाववा, एनी रेसिपी सेर करीस, वर्साद नी सीजन होई त्यारे गरम गरम आ नाश्टो औने साथे मर्चाना पत्ती बजिया खावानी गणी मजा आवे, मुंबई नी साथे सूरत न वडा पाउ बनावा माटेना आवे 2 सेप होई छे, एमा एकटो बटाकानू स्टपिंग बनावी ने एना वडा बनावा, अने ट्यार बाद रेडि करेला बटाकाना वडा पाउन इवत्चे मुखी ने वड़ा पाउम रेडि करवा, सवठी पहला बटाका वडाना बहान ना पड माटे बेसन माठी खीरू रेडी करीशूं। एना माटे एक पहडा वांसन माँ बे प्लस अड़्दो एम तोटल अड़ी कप बेसन चाड़ी लिदू छे। हवे एमा वन्थड टीस्पून हींग, वन्थड टीस्पून हर्डर, स्वात प्रमाणे एक अनेबीजी अड़्दी, एम टोटल डोड टीस्पून मीठू, टेमाज बे टेबल स्पून जेतली जीनी कापेली कोठ मीर नाखी ने मिक्स करीशूं। हवे एक कप पाने लिदू छे, ए एमा नाखी ने बेसन माटी पहला स्मूर्ड पेस्ट बनावी लईशूं। ट्यार बात बीजू अर्द कप पाने लिदू छे, एमाठी जरूर प्रमाणे एमा नाखी ने मिक्स करीशूं। काराणके वडा बनावा माटेनू खीरू ठोडू गत्त राखीशूं। खीरू रेडी छे, तो हमना एने डाकी ने साइड मा राखीशूं। एकले बेसन सारे डिटे पलडी जाई। स्टपिंग बनावा माटे मी एही ठोड़ा नानी साइज ना अने ठोड़ा मुट्टी साइज ना इम टोटल 12 नंग बटाका बाफी ने एनी उपणी छाल हटावीडी दी। वजन प्रमाणे जोईये तो आसरे एक किलो बटाका लिधा हटा। हवे आब आफेला बटाकाने मेस करी लई सु। त्यार बाट इनो मसालो रेडी करवा एक फ्राइपेन लईने श्टाव उपपर गरम करवा मुखी सु। गेस फ्लेम मिडियम टरफ राखी ने एमा एक टेबल स्पून जितलू तेल नाखी सु। टेल गरम ठाई एटले एमा एक टीजब करी ने राई नाकी सु। अन्य राई चटकी जाई एटले एमा एक टीजब करी सु। હવે એમા 1 टेबલ्स्पूન આદુ લસણ લિલા મરચાવારો લિલો મસાલો નાખીને મહસગ કરીસું ટ્યારબાડ ગેસ ફ્લેમ ઓફ કરીને એમાં દસથી બાર કડી લેમડાના પાન જીના કાપી લીદા છે એ નાકી નએ મી પ્રમાણે એક અને બીજી અડીં એમ તોટલ ડોટ ટીસ્પુન મીઠુ ટેમજ બે ટીસ્પુન લીમુનો રસ નાખ્યો ખીરુ બનાવીને નાક્યો હટુ એને ચમ્ચી વડે એકવાર સારે દીટે હલાવી લઈસું હવે એમાં પાટ સ્પુન બેકિંગ સોડા અને એની ઉપર એક ટેબલ્સ્પુન જેટ્લું હુફાળુ ટેલ નાખી નાકી ને સારી રીટે મિકસ કરી ને એમાં ફ્રાઈ કરુવા મુકી સું ગ્યસ્પલેમ લોટુ મિડ્યમ ની વચ્ચે રાખી ને વડા હલ્કે હથે પાઉને છુટા પાડીને દરેક પાઉને વચ્ચે થી આ રીટે કાપી લઈશું એ એ માં મુકી સું સાથે ખાવા માટે લઈશું મર્ચ્યા ની પટી હવે આ સૂપે ટેષ્ટી વડા પાઉં રેડી પસંદ આવે એવું આ નાશ્ટો સવાળના કે સાંજના ટાઇમ પર ખાવા માટે બનાવી સકાય માટે આ રેસીપી તમે કાંળું નым માામએંને